हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे E M I versus S G S Dream eleven stats plus info यानी कि M I Emirates versus Sharjah Warriors के बीच में I L T twenty का मैच नंबर टू। यहाँ पे सबसे पहले आपको कहूँगा अपडेट के लिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ना है। दोनों टीम्स का फर्स्ट मैच है, काफ़ी चेंजेस हो सकते हैं। जैसे कल मैंने आपको बता दिया था जॉनी बेस्ट्रो नहीं खेल रहे, उनको रिमूव करना इंपॉर्टेंट था। काफ़ी टाइम से इंजरी थी, वैसे ही उन पर डाउट था खेलना। बहुत ही बढ़िया और एक तरफा मेरा विन हुआ था। आपको मैं बता दूं कि आप तो आपको हेड टू हेड दिख रहे हैं, इवन अगर आप फोर मेंबर देखोगे, थ्री मेंबर देखोगे, वहाँ भी ईजी विन हुआ था। की टीम काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी और उसी टीम से मैं खेला था जो मैंने आपको दी थी। हालांकि मैं कभी भी टीम कॉपी करने को इंकरेज नहीं करता। आप इसी इन्फॉर्मेशन से अगर अकील हुसैन की जगह उदाना लेते, जो मैंने कहे थे कि वो भी हमारे टॉप फिफ्टीन प्लेयर्स में इंक्लूडेड हैं, तो आप ग्रैंड लीग भी लेके आ सकते थे। तो ऐसे करके चेंजेस भी आप इन्वॉल्व कर सकते हो टीम में। तो खैर रात गई बात गई, अब हमारे लिए न्यू मैच है, आज नया मैच में नई मेहनत करेंगे। वेन्यू भी चेंज है, लेकिन सबसे पहले दोस्तों आपको यकीन कराऊंगा कि यहाँ पर फुल आपके लिए इन्फॉर्मेशन आने वाली है। जस्ट आपने क्या करना है, सबसे पहले तो यूट्यूब पे सब्सक्राइब करके रखेंगे, यूट्यूब पे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करेंगे, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करेंगे और टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जुड़ जाएंगे। एक मिनट मैंने आपका लिया, अब हम करेंगे वीडियो का काम स्टार्ट। दोस्तों शेख जायद स्टेडियम अबू धाबी का मैदान, रिसेंटली आपने सुना होगा क्योंकि हमने काम पे टी टेन कवर किए थे, इसी ग्राउंड पे जो मैचेस हुए थे वही टी टेन थे, ठीक है। और यहाँ पे टी टेन में क्या देखने को मिला था, टी टेन में काफ़ी ज़्यादा स्पिनर्स को मदद मिला था, रन्स भी बने थे, लेकिन स्पिनर्स को थोड़ी सी यहाँ पे इंकरेजमेंट थी क्योंकि विकेट पे टर्न हो रहा था, ठीक है, ग्रिप भी मिल रही थी। लेकिन दोस्तों यहाँ के मैंने दो शेड्स देखे हैं। जो टी टेन पिछले साल का हुआ था उसमें अनदेखा रन्स बनते थे, लेकिन यहाँ पे इस बार बॉलिंग फ्रेंडली कंडीशंस देखने को मिले थे। तो कहीं ना कहीं ओवरऑल देखोगे इंटरनेशनली जो पिछले मैचेस हुए हैं, आपको ये ठीक स्कोरिंग मिला, ये भी ठीक स्कोरिंग मिला। अफगानिस्तान न्यूजीलैंड का लो स्कोरिंग था, न्यूजीलैंड ने अफगानिस्तान को रन नहीं करने दिए थे। टोटली अगर आप देखोगे पिछले तीन मैच में अट्ठाईस विकेटें गई है, अठारह फास्ट को, दस स्पिन को, ठीक है। ये इंटरनेशनल बात कर रहा हूँ, जो international T twenty world cup के लास्ट से लास्ट ईयर के मैच है दो हज़ार इक्कीस, ठीक है, क्योंकि अब तो दो हज़ार तेईस स्टार्ट हो गया है, तो इसको एक साल दो महीने हो गए हैं। लेकिन दोस्तों टोटली यहाँ पे तिरसठ मैच हुए हैं, अट्ठाईस बार पहले बल्लेबाजी करने वाली, पैंतीस बार चेजिंग टीम जीती है। एवरेज रन एक विकेट के लिए इक्कीस दशमलव आठ चार बनते हैं, एवरेज रन एक ओवर में सात दशमलव एक चार बन रहे हैं, जबकि बल्लेबाजी करते हुए पहली इनिंग्स का एवरेज स्कोर वन फोर्टी टू है। ये लो स्कोर थोड़ा इसलिए भी है क्योंकि होम टीम यूएई है यहाँ की, यूएई ने यहाँ पे काफ़ी मैचेस में पार्टिसिपेट किया है, जो काफ़ी लो स्कोरिंग मैच खेलती है, ठीक है। तो आज आप 155 टू 165 का स्कोर ईजिली एक्सेप्ट कर सकते हो, एक्सपेक्ट मुझे कहना चाहिए कर सकते हो। हालांकि ये स्कोर ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी, डिपेंडिंग ऑन क्या प्लेयर्स अवेलेबल हैं क्या नहीं। एम आई एमिरेट्स के प्लेयर रोल्स अगर आप देखोगे काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है, मुझे इनकी टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग लगी क्योंकि इसमें भाई निकोलस पुरान है, इसमें यूएई के जो देखो हर टीम को यूएई के चार खिलाड़ी लेने थे, जिनमें से दो प्लेइंग इलेवन में आने ही आने हैं। ये बात आपको शायद बहुत बहुत ही रेयर किसी ने बताई होगी, ठीक है। तो वो जो दो कल भी देख लो, दो दो प्लेयर इंक्लूडेड थे, जो दो प्लेयर आएंगे ना, इन इनफैक्ट दोस्तों मैं तो ये कहूँगा कि यार जो इनकी लाइनअप है उसमें चार यूएई के बेस्ट प्लेयर्स हैं।
वृत्य अरविंद, मोहम्मद वसीम, बेजिल हमीद, जहूर खान, चारों बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं और चारों अलग प्लेयर हैं। विकेट कीपर बल्लेबाज वृत्य अरविंद, जबकि आप कह सकते हो कि बल्लेबाजी मेन करते हुए वसीम जो थोड़ी मीडियम पेस भी करते हैं, लेकिन बेजिल हमीद बहुत अच्छे quality allrounder, Zahoor Khan fast bowler, तो हर तरीके का विकल्प इनके पास है। फिर भी निकोलस पुरान रिसेंट फॉर्म खराब रहा टी ट्वेंटी में, लेकिन अबू धाबी के ही ग्राउंड्स में टी टेन में ये बने थे player of the series. So Nicholas Pooran का फॉर्म के साथ साथ नॉलेज भी लेके चलो, इसी ग्राउंड पर प्लेयर ऑफ द सीरीज बने हैं last year. Lorcan Tucker 71 not out और 34 दो अच्छी इनिंग्स आई है। इन्होंने इवन ऑस्ट्रेलिया के सामने 50 किया था आयरलैंड से खेलते हुए। वृत्ति अरविंद का डिसेंट रिकॉर्ड है यहाँ पे, लेकिन ये ओडीआईज में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देके आए हैं। फ्लेचर का ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, थ्री अच्छी उनकी इनिंग्स आई है। नाजिबुल्ला जदरान का ठीक ठाक है, कायरन पोलार्ड है, अच्छे प्लेयर है, इसमें कोई शक की बात नहीं है, उम्र हो गई है लेकिन अभी भी कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। Will Smeed इकतीस और तेईस, बाकी मोहम्मद वसीम फिफ्टी प्लस वन विकेट दो और फोर्टी वन, बेजिल हमीद पच्चीस प्लस दो विकेट, ये अच्छी फॉर्म में है। ओवरटन दो विकेट आया है, बास डी लीडे का फॉर्म अच्छा है, ठीक है। बाकी मैं इनके बारे में अभी आपको कुछ बताऊंगा जब हम टीम डिस्कस करेंगे। बाकी जॉर्डन थॉम्सन ने इस ग्राउंड पे अच्छी बॉलिंग कर रखी है, ये भी टी टेन में खेले थे, टॉप विकेट टेकर्स में इनका नाम था। समित पटेल रेगुलर अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं, एक विकेट चौंतीस, पाँच रन और एक विकेट, नौ रन और तीन विकेट। बाकी बॉलिंग में बोल्ट शानदार, इमरान तहीर बहुत शानदार, फजल हक फारूकी अच्छा कर सकते हैं, ब्रैड व्हील हैं स्कॉटिश फास्ट बॉलर और जहूर खान यूएई के लोकल फास्ट बॉलर। तो दोस्तों इनकी जो प्रॉबेबल इलेवन है कुछ ऐसी दिख रही है। फ्लेचर के साथ मोहम्मद वसीम ओपनिंग कर सकते हैं, ठीक है। देन निकोलस पुरान है, बैस द लीडे है नीदरलैंड के, बेजिल हमीद है, कायरन पोलार्ड है, Samit Patel, Jordan Thompson, Dwayne Bravo, Trent Boult और इमरान तहीर। यदि इनको एक धाकड़ तेज गेंदबाज अलग चाहिए हुआ तो ये क्रेग ओवरटन को खिला सकते हैं, क्योंकि थॉम्सन का क्या है, उनकी बॉलिंग की रफ्तार कम है, बट विकेट ले जाते हैं, बट क्रेग ओवरटन ज़्यादा अच्छे फास्ट बॉलर है, ठीक है। बट थॉम्सन आपको बल्लेबाजी की डेप्थ ज़्यादा दे देते हैं। तो आप यहाँ पे एमिरेट्स के फुल स्टैट्स फुल इन्फो देखोगे, आपको रियलाइज हो जाएगा कि निकोलस पुरान इस टीम के एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। एवरेज वाइज मोहम्मद वसीम बहुत शानदार है, थर्टी नाइन पॉइंट थ्री की एवरेज। Will Smeed अच्छे हैं, ठीक है, जो ओपनर्स के एक इनके पास विकल्प हैं। डैन मुजले है स्क्वाड में, हालांकि आपको बता दूं कि टॉम लेमन भी है। देखो डेप्थ है स्क्वाड में, बहुत प्लेयर्स है, बट जो मुझे आपको यहाँ पे लग रहा है इलेवन में होंगे वही बताए थे मैंने आपको। हालांकि will Smeed एक ज़रूर मुझे लग रहा है कि अगर खेल जाए एक बेहतर विकल्प हो सकते हैं। बॉलर्स देखोगे अगर टीम में, आप पास इमरान तहीर जैसे लेजेंड है, स्पिन करेंगे, लेग स्पिन के साथ आपके पास एक अच्छा फास्ट ऑप्शन हो तो और टीम अच्छी लगती है, जो इनके पास ट्रेंट बोल्ट है। ड्वेन ब्रावो का एक्सपीरियंस है डेथ पे, हालांकि ड्वेन ब्रावो टी टेन में कुछ खास नहीं कर पा रहे थे, लेकिन भाई फजल हक फरूकी है, जहूर खान है तेज़ बॉलर, तो इनकी जो लाइनअप रहेगी मैं आपको क्लैरिटी से भेज दूंगा, भैया ये प्लेयर खेल रहे हैं, उस हिसाब से हमें थोड़ी और क्लैरिटी मिलेगी। अभी वीडियो में आपको सबके बारे में जानना इंपॉर्टेंट है, तो वो पता भी होना चाहिए आपको। ऑलराउंडर्स के भी आप स्टैट्स देख सकते हो, कोई न्यू प्लेयर है तो मैं उसको बता देता हूँ रीड कैसे करना है। मान लो समित पटेल हैं, three seventy six T twenties, three hundred thirteen बार इनकी बल्लेबाजी आई है, six two one four run है पच्चीस की एवरेज से, और तैंतीस हाफ सेंचुरीज भी हैं, तीन सौ इक्कीस विकेट भी हैं, तो बन गए ना इंपॉर्टेंट प्लेयर। आप देख रहे हो शारजा के रिसेंट परफॉर्मेंसेस और प्लेयर रोल्स, तो इनके लिए जो अच्छी परफॉर्मेंस देखे आए रिसेंटली वो है गुरबाज। गुरबाज के अलावा डेविड मलान, ठीक है, डेविड मलान के अलावा इनके पास जो इंपॉर्टेंट विकल्प बन सकते हैं पॉल वॉल्टर अच्छी फॉर्म में थे स्पेशली बॉलिंग से, ठीक है। द ये एसेक्स के प्लेयर हैं, अगर आपको नहीं पता, द हंड्रेड में भी अच्छा खेले थे। बाकी यहाँ पे डेफिनेटली नवीन उल हक ने अच्छा किया, स्पेशली यूएई के कंडीशंस में। कार्तिक मेयप्पन, इनके जो लोकल प्लेयर है यूएई के, बहुत ही अच्छे स्पिन बॉलर है। इन्होंने वर्ल्ड कप में हैट्रिक भी लिया था इसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में। तो यू आई थिंक श्रीलंका के सामने, if I am right. UAE के प्लेयर अलीशान शराफू, कार्तिक मेयप्पन, जुनैद सिद्दीकी और मोहम्मद जवादुल्ला, जिनमें से मुझे लगता है या तो अलीशान शराफू और कार्तिक खेलेंगे या कार्तिक और जुनैद सिद्दीकी। तो मैंने भैया अभी कार्तिक और जुनैद सिद्दीकी को रखा है, लेकिन अलीशान शराफू भी खेल सकते हैं। सो, इस हिसाब से इनकी कुछ लाइनअप मुझे लग रही है, जिसमें टॉम कोलर कैडमोर वैसे तो ओपनर है बट शायद मिडिल ऑर्डर में जाएंगे क्योंकि गुरबाज और इवन लुइस अवेलेबल है। फिर डेविड मलान, फिर Moeen Ali, then Paul Walter, Mohammad Nabi, Chris Woakes, ठीक है। ऐसी कुछ इनकी लाइनअप देखने को मिलेगी। शारजा के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो आप देख रहे हो, हर एक प्लेयर का आपको यहाँ पे दिखेगा स्टैट्स। लेट्स से कि आप यहाँ पे मोइन अली की बात कर रहे हो, दो सौ तिरसठ मैच, दो सौ छियालीस इनिंग्स, छप्पन सौ एक रन, पच्चीस की एवरेज, दो शतक, तीस अर्धशतक, एक सौ पचहत्तर विकेट, इंपॉर्टेंट रहेंगे। नबी भी काफ़ी एक्सपीरियंसड है, इंपॉर्टेंट है। स्टोइनिस इज इंजर्ड. इसके अलावा मुझे जो यहाँ पे ना इनके पास जे जे स्मिथ है नामीबिया के भी, ठीक है, ठीक प्लेयर हैं। और न्यूजीलैंड के इनके पास ऑलराउंडर है जमाल टॉट, तो प्लेयर बहुत है बट जो मेन प्लेयर्स है उसमें आप ध्यान दोगे तो डेविड मलान मिलेंगे, एवन लुइस मिलेंगे, लेट से कि मोइन अली हैं, मोइन अली मिलेंगे, मोहम्मद नबी मिलेंगे। बॉलिंग में नवीन उल हक, क्रिस वोक्स और नूर अहमद बहुत अच्छे चाइनामैन गेंदबाज है फ्रॉम अफगानिस्तान, ठीक है। और कार्तिक मेयप्पन बहुत ही बढ़िया लेग स्पिनर। अब आप देख रहे हो प्लेयर मैचअप्स, एंड्रे फ्लेचर सिर्फ जुनैद सिद्दीकी के आगे आउट हो रखे हैं, बाकियों के आगे नॉर्मल से मैचअप्स है। विल स्मिथ देखोगे नॉर्मल है, मोहम्मद वसीम देखोगे नॉर्मल है। बेसिकली निकोलस पुरान नवीन उल हक के आगे आउट हुए हैं दो बार, एक बार टी टेन में, एक बार टी ट्वेंटी में। मोहम्मद नबी के आगे एक बार टी ट्वेंटी में। कायरन पोलार्ड दो बार क्रिस वोक्स पे आउट है, एक बार नवीन उल हक पे आउट है, दो बार जुनैद सिद्दीकी पे आउट है, दोनों बार टी टेन में, क्योंकि ये अबू धाबी टी टेन में खेले थे। बाकी बिलाल खान ने एक गेंद में नाजिबुल्ला जदरान को आउट कर रखा है, टॉम लेमन भी नॉर्मल। अब यहाँ पे हम प्लेयर मैचअप्स देखते हैं शारजा के बल्लेबाज। देखो काफ़ी प्लेयर्स हैं जो बाद में ऐड हुए हैं स्क्वाड में, तो वो भी ध्यान रखेंगे हम। मैं अभी बात करूंगा, जैसे ये प्लेयर है टॉम लेमन भी को बाद में ऐड किया है, यहाँ पे एक डैनी ब्रिग्स को जो स्पिन बॉलर है इंग्लैंड के, उनको बाद में ऐड किया है, ठीक है। अब प्लेयर मैचअप्स में रहमानुल्लाह गुरबाज देखते हैं, जिन्होंने इमरान ताहिर के आगे तीन बार विकेट खोई है अपनी, दो बार टी टेन में, एक बार टी ट्वेंटी में। एवन लुइस ब्रावो के आगे तीन बार आउट है, ठीक है। ट्रेंट बोल्ट के आगे दो बार वनडे में आउट है, ब्रैड व्हील के आगे एक बार टी ट्वेंटी, एक बार वनडे में, इमरान ताहिर के आगे तीन बार टी ट्वेंटी, एक बार पोलार्ड के आगे टी ट्वेंटी। मोइन अली तीन बार ब्रावो के आगे आउट हुए हैं अपने सी एस के मेट के आगे, हालांकि अब सी एस के के लिए ब्रावो का डिफरेंट रोल रहेगा। जॉर्डन थॉम्पसन उनके आगे भी आउट हो रखे हैं मोइन अली, ट्रेंट बोल्ट के आगे आउट हो रखे हैं, ट्रेंट बोल्ट को लेकिन रन अच्छे मारे हैं विच इज़ गुड, ठीक है। बाकी इमरान ताहिर के आगे आउट है और कायरन पोलार्ड के आगे आउट है, ठीक है। अब डेविड मलान ड्वेन ब्रावो के आगे आउट है, इमरान ताहिर के आगे तंग हुए हैं डेविड मलान, ध्यान रखना। बाकी टॉम कोलर कैडमोर है, इमरान ताहिर के आगे आउट, जो डेनली क्रेग ओवरटन के आगे आउट हुए हैं, तो ये इंटरेस्टिंग है। बाकी मोहम्मद नबी ड्वेन ब्रावो के आगे तीन बार आउट हुए हैं, और इमरान तहीर का फिर नाम चार बार आउट किया इन्होंने मोहम्मद नबी को, क्रेग ओवरटन ने एक बार और पोलार्ड ने एक बार। दोस्तों जब अपनी टीम करने आएंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको हाईली टैलेंटेड निकोलस पुरान और गुरबाज मिलेंगे, लेकिन एक टैलेंट है लॉर्कन टकर जो कि आयरलैंड के लिए बहुत ही काबिल तारीफ रहे थे और एनओसी लेकर अभी आयरलैंड और जिम्बाब्वे की सीरीज स्किप कर रहे हैं, यानी नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, और यहाँ खेलने वाले हैं। वृत्ति अरविंद है यूएई के प्लेयर और क्रिस बेंजामिन है इंग्लिश आप कह सकते हो विकेट कीपर जो कि आपको खेलते दिखते हैं ग्लाउकेस्टरशायर की साइड से फिनिशिंग करते हैं। बाकी के प्लेयर्स जो हैं सभी टॉप ऑर्डर के हैं। यहाँ पे सबसे ज़्यादा मैं कहूँगा इंपॉर्टेंट है निकोलस पुरान और गुरबाज, दोनों को आप ले सकते हो। मुझे गुरबाज का हल्का सा खेलने का डाउट है, इस वजह से मैंने निकोलस पुरान को लिया है, लेकिन अगर गुरबाज खेलते हैं वो सेफ चॉइस बन जाते हैं, ओपनिंग प्लस विकेट कीपिंग आपको करके देते हैं। फिलहाल मैं केवल निकोलस पुरान के साथ गया हूँ। लॉर्कन टकर अगर खेलते हैं आप उनको अपनी ग्रैंड लीग्स में ट्राई कर सकते हैं। बल्लेबाजी सेक्शन में दोस्तों आते हैं। बल्लेबाजी सेक्शन में सबसे पहले एंड्रे फ्लेचर मिलेंगे, ओपनिंग प्लेयर है। अगर आप देखोगे लास्ट ईयर का सीपीएल में अच्छा परफॉर्मेंस देके आ रहे हैं, हालांकि आपको बता दूं एंड्रे फ्लेचर अपने करियर में बहुत इनकंसिस्टेंट रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपनी टीम में ले भी सकते हो, अगर आप रिस्क लेकर ड्रॉप करना चाहते हो तो ड्रॉप भी कर सकते हो। न्यूयॉर्क स्ट्राइकर से या टी टेन में खेले थे, कुछ खास परफॉर्मेंस ये नहीं दे पाए थे। तो फ्लेचर ऐसे तो प्लेयर अच्छे हैं और इनका स्लॉट भी ऐसा है कि अगर चल जाएंगे तो बहुत अच्छा करेंगे। लेकिन ये रिसेंटली एक दो मैचेस खेले थे एलपीएल में जहां इन्होंने बहुत अच्छा किया था और पहले ही मैच में इनके चार कैच छूटे थे, बट चार कैच छूटने के बाद इन्होंने शतक मारा था, ठीक है। एवन लुइस की बात करें, इनका परफॉर्मेंस शुरू में अपने करियर में बहुत अच्छा रहा है। इंडिया के सामने भी इन्होंने दो शतक लगाए टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में, लेकिन पिछले साल का सीपीएल इनका अच्छा नहीं रहा और इस साल टी टेन में ठीक ठाक रहे। मैं ये नहीं कहूँगा ख़राब रहे, ठीक ठाक रहे थे, कुछ मैचेस में रन्स भी किया था। लेकिन जो मेरे को सबसे रिलायबल ऑप्शन लग रहा है वो है डेविड मलान। रेगुलर रन्स करते हैं, टीम के लिए अच्छे स्कोरर भी हैं, बढ़िया बल्लेबाज है, टेक्निकली भी साउंड है। इंग्लैंड के लिए टेस्ट मैच में हंड्रेड भी है इनका, मुझे याद है ऑस्ट्रेलिया में एक सौ अड़तीस की भी इनिंग्स खेल चुके हैं। So is a good player. बाकी ऑस्ट्रेलिया के सामने कह रहा हूँ, ठीक है, जो ऑस्ट्रेलिया के ग्राउंड्स में ही थी, तब इंग्लैंड का कोई प्लेयर नहीं चल रहा था बल्ले से, केवल ये और बेस्ट्रो चल रहे थे। अब नाजिबुल्ला जदरान की बात करूँ तो नाजिबुल्ला जदरान एक लेफ्ट हैंड प्लेयर है, अटैकिंग प्लेयर है, मिडल ऑर्डर में तो नहीं आते। अब वैसे तो आपको बता दूँ आ सकते हैं मिडल ऑर्डर में दस ग्यारह ओवर पे, बट ये अफगानिस्तान के लिए आने लगे हैं मिडल ऑर्डर में, but overall T twenty leagues में फिनिशिंग करते हैं ज़्यादा, तो अगर फिनिशिंग के तौर पे आएंगे फिर थोड़ा सा पॉइंट पोटेंशियल कम हो जाता है। कायरन पोलार्ड है, ये तो फिनिशर ही है, लेकिन इनका कुछ नहीं पता लगता, बॉलिंग करने भी टपक जाते हैं, इनका मन करता है एक दो ओवर करने आ जाते हैं। टॉम कोलर कैडमोर है, अगर टॉप ऑर्डर में आते हैं मैं जरूर लूंगा, कंसिस्टेंट खिलाड़ी है, रेगुलर रन्स करता है, यूएई में वैसे ही इनका बहुत अच्छा रिकॉर्ड रहता है, बढ़िया रन्स कर सकते हैं। Will Smeed भी एक कह सकते हो ओपनिंग ऑप्शन है, अगर खेलते हैं ध्यान रखना पड़ेगा। मोहम्मद वसीम भी एक ओपनिंग ऑप्शन है। मार्क दयाल बॉलिंग भी करते हैं, बल्लेबाजी भी करते हैं, हालांकि इनका रिकॉर्ड ठीक ठाक ही है। सीपीएल में अच्छा खेले थे और कहीं ज़्यादा इनका अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आया। बेजिल हमीद है जो बल्लेबाजी के साथ आपको ऑफ ब्रेक बॉलिंग भी देते हैं। ऑर्डर देखना रहेगा, अगर ऑर्डर में लगा काम के हैं, अगर लगेगा कि ये ओवर तो ये कर देंगे दो से तीन, लेकिन अगर लगेगा कि हाँ बल्लेबाजी आएगी तब हम सोचेंगे और इनको लेना है कि नहीं डिसाइड करेंगे। डैन मुजली है, एवरेज रिकॉर्ड ही लगा मुझे। अलीशान शराफू एवरेज रिकॉर्ड लगा। जो डेनली पहले बहुत अच्छा खेलते थे केंट के लिए, हम इनको एसेक्स के लिए और केंट के लिए पास में इन्होंने रोल्स किया, लेकिन बहुत ही बढ़िया प्लेयर रहे थे।
अब यहाँ पे बॉलिंग कर नहीं रहे, वैसे जो लेग स्पिन करते थे उसके बाद ये के के आर में भी आए थे, बट बॉलिंग इनकी बहुत कम हो गई है, बल्लेबाजी में इनकी एवरेज भी कम रह गई है, सो थोड़े डिक्लाइन पे हैं। तो बेसिकली यहाँ मैंने फ्लेचर, लुइस और डेविड मलान को पिक किया है, तीनों जो टॉप ऑर्डर के ऑप्शन मुझे दिख रहे हैं, आप चाहो यहाँ पे चेंज कर सकते हो, ठीक है। ये ऑप्शंस में मैं भी हो सकता है चेंज करूँ, जैसे कल उथप्पा को मैंने पिक किया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट गए थे, तो टेलीग्राम पे यहाँ पे हम चेंज कर सकते हैं, मैं आपको पहले बता देता हूँ। देन हम ऑलराउंडर सेक्शन में गए हैं, जहाँ पे कुछ खिलाड़ी तो बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे मोइन अली, ये तो आपके लिए सॉर्टेड ऑप्शन है। इन्होंने जो अभी अबू धाबी टी टेन हुआ उस पर बिल्कुल बॉलिंग नहीं करी, ये एक जो है संकेत बनता है प्रॉब्लम का, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं क्योंकि हमें पता है बल्लेबाजी भी अच्छी है और ज़रूरत पड़ गई तो ये ओवर डालने आ जाएंगे। उस टाइम हम देखेंगे इनके सामने कितने लेफ्ट हैंडर है, उस हिसाब से डिसाइड करेंगे लेना है कि नहीं, क्योंकि अभी तो भैया ओवर करते हैं, क्लैरिटी नहीं है, बॉलिंग की क्लैरिटी नहीं है। फिर बैस दे लीडे हैं, अगर खेलते हैं इंपॉर्टेंट है क्योंकि राइट आर्म मीडियम पेस के साथ बल्लेबाजी ऑफर कर सकते हैं। ऐसे प्लेयर है जो कि ओवर कम भी डाले तो विकेट ले जाते हैं। नेदरलैंड के लिए सीधा डेथ में आते थे, अभी रिसेंटली अबू धाबी टी टेन में इन्होंने दो ही मैच खेले लेकिन तीन से चार विकेट लेके गए, ठीक है। मार्कस स्टोइनिस इंजर्ड हैं, मोहम्मद नबी इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं, ऑफ ब्रेक बॉलिंग प्लस बल्लेबाजी आपको ऑफर करते हैं। जॉर्डन थॉम्पसन डेथ में आएंगे, क्रेग जॉर्डन थॉम्पसन ज़रूरी नहीं है डेथ में आए, बट हाँ फिनिशिंग करते हैं बल्ले से, यॉर्कशायर के प्लेयर हैं, बट एक आधा ओवर डेथ में डाल सकते हैं, ठीक है। तो जॉर्डन थॉम्पसन का थोड़ा देखना पड़ेगा सिचुएशन, अगर एम आई एमिरेट्स में ओवरटन नहीं खेल रहे तो मोस्ट लाइकली इनको डेथ में बॉलिंग मिलेगी, अगर ओवरटन खेल रहे हैं तो वो आएंगे। बाकी बट समित पटेल को तो मैं रखने वाला हूँ, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स प्लेयर है और राइट हैंड बल्लेबाजी आपको ऑफर करते हैं, बढ़िया ऑलराउंडर है, क्वालिटी प्लेयर है, काफ़ी टीम्स में खेले हैं और मुझे बहुत पसंद है। बाकी टॉम लेमन भी है, काफ़ी नाम बना के आ रहे हैं, जमाल टॉड है न्यूजीलैंड के प्लेयर, जे स्मिथ है जो नमीबिया से खेलते हैं, पॉल वॉल्टर है बॉलिंग ऑलराउंडर, ये भी एसेक्स के खिलाड़ी है, बढ़िया खिलाड़ी है, आप ट्राई आउट कर सकते हो। फिलहाल मैंने यहाँ समित पटेल को लिया है, अब मैं आगे बढ़ रहा हूँ। दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में आपके पास क्रिस वोक्स, ट्रेंट बोल्ट, ये दो खिलाड़ी तो आपकी टीम में रहने चाहिए। अपनी टीम्स के दोनों मैं कहूँगा कि main spear and main fast bowlers रहने वाले हैं। सबसे अच्छी बात यह है क्रिस वोक्स थोड़ी सी आपको बल्लेबाजी भी दे सकते हैं, तो मैंने दोनों वोक्स और बोल्ट को सिलेक्ट किया है। ब्रावो एक विकल्प रहेंगे, डेथ में गेंदबाजी कर सकते हैं। रिसेंट टी टेन इनका अच्छा नहीं गया, लेकिन जो प्लेइंग ऑप्शंस होंगी उस हिसाब से हमें डिसाइड करना होगा कि क्या करना है। अभी तो मुझे लग रहा है कि ये डेथ में आएंगे ही। बाकी ब्रावो ने खुद को थोड़ा सा कम यूज़ किया था, खुद ही कैप्टन थे, आपको बता दो टी टेन में मुझे लग नहीं रहा कि उतना यहाँ पे ऑलराउंड परफॉर्मेंसेज आएगा, बट बॉलिंग से फिर भी इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। देन फजल हक फरूकी और नवीन उल हक है, दोनों अच्छे बॉलर्स हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे एक प्लेयर है नीचे कार्तिक मेयप्पन, ये बंदा हैट्रिक लेके आया टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, ऐसा प्लेयर है जो चुपचाप आके एक से दो आउट कर जाएगा, आपका ओपनर लाया नहीं होगा, आपको गेम जिता सकता है। सो कार्तिक मेयप्पन का ध्यान रखना। और इस बार कार्तिक मेयप्पन के सामने है एक legendary leg spinner Imran Tahir, ये भी बढ़िया स्पिन बॉलर है, कोई शक की बात नहीं है। बट मैं पेस बॉलर्स के लिए अभी गया हूँ फजल हक फारूकी और नवीन उल हक। पीयूष भाई आपने टीम करते हुए कहा था या स्पिन हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है।
बट मैंने स्पिन पे अभी मोइन अली और समित पटेल पे ही रिलाई किया है। आपको लगता है यार कि यहाँ पे कार्तिक मेयप्पन को लेना है तो ले सकते हो, गेम चेंजर है। इमरान ताहिर को लेना है तो ले सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी के प्लेयर्स भी अगर मैं आपको बता दूं एक बार सबके बारे में, तो यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं। जहीर खान बढ़िया चाइनामैन गेंदबाज है, यूएई के ही बॉलर है। जुनैद सिद्दीकी, माफ करना ये अफगानिस्तान के बॉलर है, ठीक है। जेड खान यानी कि जहीर खान, ये वाले जो जेड खान है जहूर खान, ये है फास्ट बॉलर फ्रॉम यूएई, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना। दो जेड खान है, ये जहीर है, ये जहूर है। Zahoor fast bowler from UAE, Zaheer spin bowler from Afghanistan. Junaid Siddiqui fast bowler है यूएई के, ठीक है। नूर अहमद अफगानिस्तान के स्पिन बॉलर, ब्रैड व्हील है, स्कॉटिश भी बोल सकते हो, Jawadullah fast bowler from UAE. Mechanic Clark है, मैकेनिक क्लार्क का कुछ खास परफॉर्मेंस मुझे लगा नहीं है। बेसिकली जो ये ऑप्शंस बचे इसमें मैंने नवीन उल हक को पिक करके ऐसी टीम क्रिएट करी है। मेरी टीम में हाई चांस ऑफ चेंज है। बेसिकली मैं आपको सबके बारे में बता के चला हूँ, लेकिन मैं अपनी टीम फाइनल डिसाइड कर पाऊंगा बहुत ही ज़्यादा जो प्लेइंग इलेवन पे डिपेंड करेगी। सो प्लीज़ आप उस टाइम पे टेलीग्राम में एक्टिव रहिएगा, वहाँ पे मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूंगा जिससे आप खुद की भी टीम क्रिएट कर पाएंगे और बेस्ट, ठीक है। मैंने अपनी कप्तानी अभी मोइन अली को दी है और वाइस कैप्टनसी निकोलस पुरान को। जो एक वाइस कैप्टनसी के विकल्प है वो है क्रिस वोक्स और समित पटेल, ये दोनों भी अच्छे वाइस कैप्टनसी के विकल्प बन सकते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस वीडियो के थ्रू आपको कुछ हेल्प हुई। अगर आपको लगता है कुछ सीख के निकले तो जरूर हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर सकते हो और ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन कर सकते हो। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। See you again.